Hello viewers, I Susanta Sahoo, teacher in social studies. Welcome you all to class 6 History chapter number 3. Third chapter in the earliest cities and it is part 1. So let us start the portion. तो ये पोर्शन स्टार्ट करने से पहले दोनों दोस्त के बीच में जो बातचीत के बारे में थोड़ा बात करते हैं। ये कंटेंट क्या है? सेविंग एन ओल्ड बिल्डिंग, एक पुराना बिल्डिंग को सेव करने के लिए दोनों के बीच में बातचीत हो रहा है। तो दोनों दोस्त कौन होते हैं? एक का नाम होता है जसपाल, दूसरे का नाम होता है हरप्रीत पगड़ीवाले, राइट। तो बात ये है, सबसे पहला पॉइंट में जो बात हमारा है, while playing cricket they saw an old building. Cricket खेल रहे थे, वो एक ओल्ड बिल्डिंग देखे, पुराना वाला मकान देखे। पॉइंट नंबर टू, चिल्ड्रेन वो जो होते थे तो that house as a haunted house, बच्चे बोलते थे कि ये एक भूत का बंगला है, डुमा, right. Number three, the house was decorated with wood carving. ये जो मकान था पुराना वाला, वुड कार्विंग मतलब लकड़ी के ऊपर पर डिजाइन करके बढ़िया से बना गया था। Four number point, they plan to request the minister to protect the architecture. वो प्लान किए, वो डिस्कशन किए कि जो बिल्डिंग है, जो पुराने बिल्डिंग है, वो इसको कैसे प्रोटेक्ट किया जा सके। ये जो ब्यूटीफुल पेन ड्राइंग है, ब्यूटीफुली जो कार्विंग किया गया है जो लकड़ी के ऊपर, उसको कैसे आ, सेव किया जाए, प्रोटेक्ट किया जाए, तो बातचीत किए। तो पुराने बिल्डिंग से हमारा याद आता है, या हम आज पढ़ने जा रहे हैं हमारे one of the most important area near by our India and Pakistan border, that is Harappa. So let us have one idea of the story of Harappa. Point number one. Nearly 150 years ago, when railway lines were being laid down for the first time in Punjab. Punjab में पहली बार जब रेलवे लाइन बन रहा था लगभग 150 साल पहले, engineers stormed upon the site of Harappa in present Pakistan. जो इंजीनियर्स होते थे ऐसा एक जगह के आसपास वो काम कर रहे थे जो कि प्रेजेंटली पाकिस्तान में हो वही जगह, जो कि हड़प्पा हम कहते हैं। Second, then about 80 years ago archaeologist found the site. लगभग 80 साल से पहले आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं उनको ये साइट मिला, वो जगह मिला। क्या था जो वो जगह? They aerial released that this was one of the oldest cities in the subcontinent. वो लोग रियलाइज किए, दे रियलाइज्ड, वो फील किए कि जो ओल्डेस्ट सिटीज था उनमें से ये एक। सब कंटिनेंट मतलब क्या है? भारत हमारा एक सब कंटिनेंट है। कंटिनेंट जो हम कहते हैं एशिया एक कंटिनेंट, भारत उनमें से एक देश है, तो इसको कहते हैं subcontinent. Number four, this cities developed around 4700 years ago. 4700 साल ये सिटी था, आर्कियोलॉजिस्ट बता रहे हैं।
The city was Harappa. वो सिटी था Harappa. Clear? What was special about the cities? ये सिटी में ऐसा क्या स्पेशल था जो कि हम जानकारी लेते हैं। चलो, point one, many of the cities were divided in two or more parts. ये जो सिटी था बेसिकली टू और मोर पार्ट से डिवाइड किया गया था। पहला पार्ट क्या था? Usually the part of the west was smaller but higher. West में जो था वो छोटा था लेकिन थोड़ा हायर था, ऊंचा जगह में था। Number three, archaeologist describe this as the citadel. इसको सिटाडेल कहते हैं, जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं उनको सिटाडेल कहते हैं, और रिच लोग भी हम कह सकते हैं, अमीर लोग को जो रहते हैं। चार number point, generally the part of the east was longer but lower. East part में जो था वो थोड़ा लंबा वाला था लेकिन लोअर था, थोड़ा lower. This is called the lower town. मतलब ऊपर वाला जो टाउन था वेस्ट में इसको कहते हैं सिटाडेल, राइट। लोअर टाउन जो है उसको कहते हैं लोअर टाउन तो है और क्या, लो जो है, क्लियर। तो अभी हम देखेंगे the bricks were so well baked that they have lasted for thousand years. जो ब्रिक्स होता था, ब्रिक्स जो ईंट होता है, ये ईंट को ऐसे जला के रखते थे, बेक्ड मतलब जलाना, जला के रखते थे जो कि हजार हजार साल तक ऐसे लॉन्ग लास्टिंग के लिए रहता था। Number seven, the bricks were laid in an interlocking pattern. वो ब्रिक्स ऐसा बनाया जाता था एक दूसरे के साथ पूरा अच्छे से पकड़ के जैसे रखते हैं, जैसे कि हम हाथ चारे पांच फिंगर को पूरा इकट्ठा कर देंगे कितना स्ट्रांग होता है। तो ईंट ऐसे बनाया जाता था, ब्रिक्स को ऐसे बनाया जाता था जो कि एक दूसरे को पकड़ के रखे और स्ट्रांगली रखे। इसको कहते हैं इंटरलॉकिंग, लॉकिंग पैटर्न जो होता है, लॉक जैसे होता है। And that made the walls strong. जो वॉल्स बनता था, जो दीवार बनता था, वो पूरा स्ट्रांग होके रहता था। ओके, अभी एक बात करते हैं, एक मज़ेदार बात, एक बाथरूम के बारे में बात करते हैं। बहुत बड़ा बाथरूम, नहाते हो ना, तो आजकल तो मैक्सिमम जगह में हो गया है। पुराने ज़माने में बहुत सारे गांव में लोग तालाब में नहाना, पौंड में नहाना, पौंड के आसपास जो पेड़ होता है पेड़ के ऊपर चढ़ के नीचे कूदना, वो मज़ा कुछ अलग है। लेकिन हम बात करते हैं एक बड़ा वाला बाथरूम के बारे में। देखते हैं वो बाथरूम कहाँ है। यह मोहनजोदड़ो का है। बाथरूम का थोड़ा दर्शन कर लेते हैं फिर पढ़ते हैं। ये है बाथरूम, द ग्रेट बाथ। ये चारों ओर ये सब पत्थर का है, मिडिल में जो ये पानी रहता था, ये साइड साइड में सब स्टेयर्स है, ये साइड में है, ये साइड में है, ये सब स्टेयर है अंदर जाने के लिए। तो इसका स्पेशलिटी ये है, बहुत सारे लोग इकट्ठा नहा सकते थे। तब देखते हैं जो मोहनजोदारो में हुआ था, ये very special tank which archaeologist call great bath, it was built in that area, in this area. तो उस समय में या मोहनजोदारो में एक बहुत बड़ा बाथरूम बनाया गया था उस समय में।
और जानकारी लेते हैं। This was lined with bricks, ईंट से बना था, कोटेड विथ प्लास्टर, प्लास्टर किया जाता था जैसे कि हम लोग प्लास्टर करते हैं मकान, walls, right, and made water tight with a layer of natural tar. पानी को जैसे पकड़ के रखे और स्टोर करके रखे, वैसे कि यूज करते थे natural tar. Third number point, there were steps leading down. जो स्टेप्स के बारे में हम बात कर रहे थे, स्टेयर्स जो है जाने के लिए, अंदर जाने के लिए steps, to it from two sides, दोनों साइड से हैं। There were rooms on all sides, सारे साइड में सब रूम्स हैं लोग रहने के लिए। Water was probably brought in from a well and drained out after use. जो पानी आता था, साइड वाला जो वेल होता था, कुआं, कुआं से पानी लाते थे और ड्रेन एक रहता था पानी जाने के लिए, जो बाथरूम से या ग्रेट बाथ से। Perhaps important people took pa-, took a dip in this tank on special occasion. Special occasion मतलब जब फेस्टिवल्स होता है, इकट्ठा मिलके कुछ, जैसे कि इकट्ठा नहाते हैं, इन द सेंस ऑफ सारे लोग जैसे कि गंगा में नहाते हैं, जैसे कि हम कहते हैं पुण्य होता है, धर्म होता है, तो ऐसे भी शायद ये लोग सोच रहे हैं कि शायद वो लोग ऐसे ही किए होंगे। और एक बार देख लेते हैं, ये रहा ग्रेट बाथ, ये सारे और साइड में सब रूम्स हैं, ये सब रूम्स है, मिडिल में एक बाथ है, ये सब आने जाने के लिए जो स्टेप्स है इधर है और उधर भी है, ठीक है। ओके, आगे देखते हैं। हाउसेस, ड्रेन्स एंड स्ट्रीट्स, मकान और ड्रेन और रास्ता कैसे होता था देखते हैं, नजर डालते हैं। पहला वाला point, generally houses were either one और two storey high, rooms with built around a courtyard. Courtyard में ज़्यादा नहीं बनाते थे, वन और टू स्टोरेज होता था। Most houses had a separate bathing area, अलग अलग बाथिंग एरिया के लिए रखते थे, जैसे हम वॉशरूम बनाते हैं। And some had wells to supply water, कोई कोई कुआं बनाते थे, वेल बनाते थे वाटर सप्लाई के लिए। Number three, many of the cities had covered drains, बहुत सारी सिटी ड्रेन कवर होता था ड्रेनिंग, ड्रेनिंग सिस्टम के लिए। Each drain had a gentle slope होता था that water could flow through it. सारे घर जो होता था, जो मकान होता था, उनके मकान से एक तो स्लोप किया जाता था जो कि घर का पानी वो जाके डायरेक्टली ड्रेन में गिरे, ऐसा होता था। Very often drains in houses were connected to those on the streets and smaller drains led into the bigger ones. जो छोटा छोटा ड्रेन होता था वो लाइन अप करके साइड साइड रोड का दोनों साइड में ड्रेन बनाते थे, ड्रेन को कवर कर देते थे और जाके शहर के बाहर ये बड़ा ड्रेन में मिल, मिलाते थे। Number five, as the drains were covered, drain cover था नहीं तो मच्छर कटेंगे, गंदगी होगा, Inspection holes were provided and interval to clean them. पूरा कवर होगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि अंदर घुस के फिर अगर जाम हो गया तो कैसे साफ करेंगे, तो बीच बीच में होल रहता था ये ड्रेन को साफ करने के लिए, क्लीन करने के लिए। Number 7, the streets were very straight, पूरा सीधा, पूरा स्ट्रेट रास्ता इसे बनता था, राइट। तो ये स्ट्रीट कैसा होता था, they meet each other with a right angle. जब भी स्ट्रीट एक दूसरे को मीट करते थे पूरा राइट एंगल जैसा होता था, मतलब पूरा इधर से सीधा आया और कहाँ से आके ज्वाइंट हुआ, पूरा राइट एंगल हुआ। तो हम हाउस के बारे में बात कर लिए, ड्रेन के बारे में बात कर लिए, स्ट्रीट के बारे में बात कर लिए। अभी आगे बढ़ते हैं, अभी देखते हैं वाल कैसे बनाते हैं, दीवार कैसे बनाते हैं। Someone is making दीवार, बोबा, बोबा is making दीवार here. You see how bricks were arranged to build walls in Harappan cities. Harappan city में ब्रिक्स को, ईंट को कैसे बनाते थे, वाल बनाते थे कैसे। You see how beautiful they were making. Okay, अभी देखेंगे ए ड्रेन इन मोहनजोदारो। जो ड्रेन होता था, ड्रेन के बारे में हम बात कर रहे थे, ये ड्रेन है, ये सब बीच बीच में रखा गया है, गैप रखा गया है जो कि क्लियर कर सके, और इसको कवर किया जाता था जैसे कि बदबू ना आए, बैड स्मेल ना आए। हुआ। अभी बात करते हैं लाइफ इन द सिटी। जो सिटी था, लोगों का जिंदगी कैसा था, देखते हैं। The Harappan individuals utilized normal sustenance things like wheat and grain. इतना ज़्यादा हाई फाई नहीं थे तो व्हीट और ग्रेन यूज करते थे। Number 2, creature bones found in Harappan incorporate. किस किस का मिला? शीप का मिला, गोट का मिला, पिग का मिला और सो फोर्थ, और भी बहुत सारे मिला। तो ये सारे एनिमल्स का बोन्स मिला है, इसका मतलब वो लोग नॉनवेज भी थे। Clear. Next, pots of fine mud were made. Pot मतलब जो, यूटेंसिल हम कहते हैं आजकल बना बोलते हैं, स्टील का है, प्लास्टिक का है, अलग अलग डिजाइन का है, लेकिन उस समय में मिट्टी से बनाया जाता था, मिट्टी का पॉट था वो, राइट, वो लोग यूज करते थे उस समय में। Number 4, many ovens for preparing blocks have been found. Ovens भी यूज होता था उस समय ब्लॉक्स यूज करके। Number 5, different articles seals were the most perplexing. बहुत सारे लिखना राइटिंग्स मिला था, बहुत सारे लेटर्स मिला था। हम देखेंगे आगे, इसके आगे हम देखेंगे कि कैसा कैसा राइटिंग उनका था, कैसा हैंड राइटिंग उनका था, कौन सा लैंग्वेज में लिखते थे। Some of the writings are not known till today, undeciphered. और क्या था उसके साथ साथ नेकलेसेस था, आर्मलेट्स था, फिंगरिंग्स था, बैंगल्स था, ये सब मेन और वोमेन दोनों मिलके यूज करते थे। ठीक है, मेन और वोमेन दोनों, बोथ मेल एंड फीमेल दोनों यूज करते थे।
Number seven, the two men and ladies appear to be attached to ornaments. ये सब बनाते थे और ऑर्नामेंट्स को पहनते थे। मेन वोमेन दोनों का सिंबल ऑर्नामेंट्स का होता था और ये अपना कल्चर के साथ रहते थे उस समय। अभी देख लेते हैं वेल जो होता था, कुआँ जो होता था कैसे होता था। ये देखो पिक्चर देखो कुआँ का, ये वेल है, इसका अंदर पानी होता है, ठीक है। साइड साइड में वेल बनाए हैं, कंक्रीट जैसा दिख रहा है, जैसे कि कुआँ का पत्थर नीचे ना गिर जाए। जो ईंट होता था, ब्रिक्स होता, ये देखो ब्रिक्स सब है, ये ब्रिक्स। नेक्स्ट ये देखो हड़प्पन सील, सील जो के बारे में जो बात कर रहे थे, ये एक पिक्चर है, उसका साथ साथ कुछ सिंबॉलिक राइटिंग है, ये जो हम लेटर के बारे में बात कर रहे थे, हड़प्पन सील होता था ये। नेक्स्ट ये होता था टेराकोटा टॉयज, टॉयज बनाते थे जो खिलौना, ये दिख रहा है जैसे राइनो दिख रहा है जैसा, ये टाइगर जैसा दिख रहा है, ये कुत्ता जैसा दिख रहा है, ये भी कुत्ता जैसा दिख रहा है थोड़ा थोड़ा, राइट। ये सब अलग-अलग तरीका का बनाते थे। सो, ये आज हम इतना तक पढ़ेंगे। Will once again will meet in the next video. Uh, all of you take care of your studies. Thank you all.